हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है UBORN ACADEMY में। जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। कक्षा 7 के अंतर्गत साइंस का यह दूसरा चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है nutritioninanimals, प्राणियों में पोषण या जंतुओं में पोषण। इससे पहले हम तीन वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने एनसीईआरटी नोट्स पोर्शन को कवर किया था। इसके अंतर्गत हमारे पास जो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम था और जो रूमिनेंट्स थे उनके डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में हमने एक्सप्लेनेशन पार्ट दिया है। उसके अलावा हमारे पास जो ह्यूमन के डिफरेंट टाइप्स के जो टीथ थे उसके बारे में हमने एक्सप्लेन किया था। वीडियो थोड़ा लेंदी हो रहे हैं क्योंकि हमारे पास जो नंबर ऑफ वीडियोज होंगे, अगर हम छोटे वीडियो बनाएंगे तो नंबर ऑफ वीडियोज क्या हो जाएंगे हमारे पास ज़्यादा हो जाएंगे। तो कहीं पर तो हमारे पास क्या होंगे थोड़े मतलब तीन चार वीडियो में हम इसको कवर कर सकें, तो उसके लिए हमारे पास जो वीडियो है वो थोड़ा सा लेंदी हो रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम एनसीईआरटी exercise को सॉल्व करेंगे। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरे वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं nutrition animals part four NCERT exercise. Question number first, fill in the blanks. रिक्त स्थानों को आपको पूर्ति करनी है। पहला, the main step of digestion in humans are. इसके बाद क्या होगा, यहाँ पर आ, खाली स्थान होगा तो उसको हमें भरना है, लेकिन हमने तो यहाँ पर पूरा भर दिया है, तो आपको क्या होगा एनसीईआरटी में यहाँ पर खाली स्थान होगा तो उसको क्या करना है, आपको कंप्लीट करना है। The main step of digestion humans, यानी ह्यूमन जो है, ह्यूमन बींग्स, उनके जो डाइजेशन है, उनके जो पाचन है, उसमें क्या-क्या मुख्य स्टेप होते हैं, यानी भोजन जो हम खाते हैं तो वो किस-किस स्टेप के थ्रू आगे बढ़ता है। तो उसमें जो पहला है वो है इंजेशन, इजेशन, जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं हम, अंतर्ग्रहण। दूसरा क्या हमारे पास डाइजेशन, पाचन। थर्ड नंबर पे क्या आता है हमारे पास एब्जॉर्प्शन, अवशोषण। उसके बाद क्या आता है हमारे पास एसिमिलेशन, जिसे हम क्या बोलते हैं स्वांगीकरण। और फाइनली क्या आता है हमारे पास इजेशन, जिसे क्या बोलते हैं हम, निष्कासन बोलते हैं। तो ये हमारे पास क्या थे, फाइव स्टेप में ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या होता है, जो फूड पार्टिकल्स होते हैं या जो हमारा फूड है वो इसके थ्रू क्या होता है, आगे बढ़ता है। तो फर्स्ट इंजेशन, दूसरा digestion, third absorption, fourth assimilation and fifth one is the egestion. B, the largest gland in the human body is. इसके बाद क्या होगा, ब्लैंक स्पेस होगा यहाँ पर। तो लार्जेस्ट ग्लैंड यानी ह्यूमन बींग्स जो है, ह्यूमन बींग्स की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है, लार्जेस्ट ग्लैंड है, तो उसका नाम क्या, हमारे शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है उसका नाम क्या है, लीवर, जिसे क्या बोलता हूँ हिंदी में जिगर के नाम से इसको जाना जाता है। तो लीवर क्या होगा, हमारे शरीर की क्या होगी, सबसे लंबी ग्लैंड है, सबसे लंबी क्या है, ग्रंथि है। C, the stomach release hydrochloric acid and dash.
Juices which act on food, यानी हमारे जो स्टमक है वो क्या करता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड को निकालता है और क्या होता है, डाइजेस्टिव जूस को निकालता है, यानी जो पाचक रस होते हैं उन पाचक रस को क्या करता है, सिक्रेशन करता है, जो क्या करता है, भोजन में क्या करता है, पाचन में सहायता करता है। उसके अलावा क्या करता है, जो बाहर से आए हुए जो बैक्टीरियाज होते हैं उन बैक्टीरियाज को क्या करता है, किल करता है। और उसके अलावा क्या करता है, जो भोजन होता है उसको कैसा माध्यम प्रदान करता है, अम्लीय माध्यम। तो हमारे पास क्या है, जो स्टमक है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज करता है और उसके अलावा क्या करता है, डाइजेस्टिव जूस को क्या करता है, रिलीज करता है। D, the inner wall of the small intestine has many finger like outgrowths called villi. जो हमारे पास क्या होते हैं ह्यूमन बींग्स में जो बहुत सारी फिंगर लाइक आउटग्रोथ्स होती हैं, यानी जो उंगली की तरह की बाहर की तरह निकली हुई जो संरचनाएं होती हैं उसे क्या बोलता हूँ, विलाई बोलते हैं। यानी विलाई क्या अपने पास अपने आप में क्या है, a minute hair like projection on mucous membrane. यानी जो हमारे पास क्या होती है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है या जो हमारे इंटेस्टाइन है तो उसमें क्या होती है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है, जो क्या करती है, एब्जॉर्प्शन में क्या करती है, हेल्प करती है। दीर्घ रोम या रसांकुर बोलते हैं इसको हम। तो हमारे पास क्या होगा, जो विला होती है वो जो पचे हुए भोजन होता है, जो डाइजेस्टिव फूड होता है, उस डाइजेस्टिव फूड को एब्जॉर्ब करने में क्या होता है, हेल्प करता है, क्योंकि ये सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं। विलाई क्या करते हैं, सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं, तो इससे क्या होता है, आसानी से जो भोजन होता है उसको हम क्या कर सकते हैं, एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो फिंगर लाइक जो ग्रोथ होती है स्मॉल इंटेस्टाइन में, उसे क्या बोलता है, विलाई के नेम से इसको नोन किया जाता है। E, amoeba digest it foods in the food vacuole. हमारे पास क्या होता है, जो अमीबा है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेल्ड यानी सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म। इससे पहले हम एनसीईआरटी में देख चुके हैं, जो अमीबा है वो कैसा है, सिंगल सेल्ड या यूनिसेल्ड क्या है, ऑर्गेनिज्म है, यानी एकल कोशिकी क्या है, ऑर्गेनिज्म है, जीव है, जिसका जो भोजन का जो पाचन होता है वो किसमें होता है, फूड वैक्यूल्स में। फूड वैक्यूल में आपको याद आ रहा होगा उसका क्या होता है, उसके नजदीक जो भी फूड पार्टिकल्स आते हैं तो उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब अपने अंदर क्या होता है, अपनी सूडोपोडिया का शेप चेंज करता है। उसके बाद क्या होता है, अपनी बॉडी के अंदर लेता है और उसके बाद जो डाइजेस्टेड फूड होता है उसको यूटिलाइजेशन करने के बाद क्या होता है, जो वेस्टेज होता है उसको शरीर से फिर अपनी शेप को क्या करता है, चेंज करता है और शरीर से बाहर निकाल देता है। तो डाइजेस्टेड फूड जो होता है उसको किसमें, फूड वैक्यूल के अंदर इसको डाइजेस्ट किया जाता है। Next question number two, mark T if the statement is true and F it is false. हमको कहना है सत्य और असत्य, यानी ट्रू फॉल्स का क्या करना है, हमें यहाँ पर स्टेटमेंट को एक्सप्लेन करना है कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है। First A, digestion of starch start in the stomach, यानी जो स्टार्च है उस स्टार्च का यानी जो मंड है उस मंड का जो पाचन होता है वो शरीर के स्टमक यानी आमाशय में स्टार्ट होता कह रहा है। आपको याद आ रहा होगा हमने क्या कहा था, जो स्टार्च है उस स्टार्च का हमने पहले एक्सप्लेन पार्ट दिया था कि जो स्टार्च का जो पाचन होता है वो हमारे बक्कल कैविटी से स्टार्ट हो जाता है, यानी जो मुख गुहिका होती है उसी में क्या होता है, उसमें सलाइवा उसमें मिक्स होता है।
टाइलिन जो एंजाइम था तो सलाइवा उसमें मिक्स होता है, तो वो क्या करता है, जो हमारा पास स्टार्च था उसका डाइजेशन वहीं से स्टार्ट करता है, यानी कार्बोहाइड्रेट जो होता है वहीं से पाचन करना, धीरे धीरे पाचन करना क्या कर देता है, स्टार्ट कर लेता है। तो इसका मतलब ये क्या है, अपने आप में स्टेटमेंट कैसा है, फॉल्स है। यानी इसका सही आंसर क्या था, बक्कल कैविटी से क्या होता है, ह्यूमन जो डाइजेस्टिव सिस्टम है तो उसके अंदर क्या होता है, उसका पाचन हो जाता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हमारे पास फॉल्स स्टेटमेंट है, जिसको हम ऐप लिख रहे हैं। दूसरा, the tongue helps in mixing food with saliva, यानी जो हमारी जीभ है वो क्या करते हैं, सलाइवा को हमारे भोजन के साथ मिक्स करने में क्या करती है, हेल्प करती है। तो हमने पहले एक्सप्लेनेशन पार्ट में भी दिखा था कि जो टंग हमारी वो क्या करता है, जो भोजन है उसको क्या करता है, मिक्स करता है। किसमें, सलाइवा को भोजन जो लिया गया है उसके साथ क्या करता है, मिक्स करता है, ताकि उसका पाचन आसानी से हो सके। तो ये स्टेटमेंट क्या है, अपने आप में ट्रू स्टेटमेंट है। तो सेकंड स्टेटमेंट क्या होगा हमारे पास, ट्रू स्टेटमेंट है, तो इसको हमने टी लिख दिया। C, the gall bladder temporarily store biles, यानी जो हमारे पास क्या है, गॉल ब्लैडर है, वो क्या करता है, जो बाइल निकलता है, बाइल जूस जो निकलता है उसको क्या करता है, टेम्परली क्या करता है, स्टोर करता है। तो ये स्टेटमेंट भी क्या अपने आप में सत्य है, तो इसको क्या लिख दिया हमने, ट्रू स्टेटमेंट। तो हमने इसके आगे क्या लिख दिया, टी, यानी गॉल ब्लैडर जो बाइल निकलता है उसको टेम्परली स्टोर करता है, फिर उसके बाद उसको आगे डाइजेशन में भेज दिया जाता है। The ruminants bring back swallowed grass into their mouth and chew it, chew it, यहाँ पर स्पेस होगा, chew it for some times. तो ये क्या है, जो रूमिनेंट्स होते हैं, यानी क्या होता है, जो जुगाली करने वाले जो जानवर होते हैं वो क्या करते हैं, जो जो निगला हुआ जो उसकी घास थी, जो निगला हुआ उसका भोजन है, जो ग्रास है, उसको क्या करता है, वापस माउथ में लाता है, उसको क्या करता है, फिर उसके बाद चबाता है या उसकी क्या करता है, जुगाली करता है। तो ये स्टेटमेंट क्या अपने आप में ट्रू स्टेटमेंट है। रूमिनेंट्स आपको याद रहोगा, रूमिनेशन जो पार्ट पढ़ा था हमने, तो वहां पर क्या था, जो जुगाली करने वाले, जो घास खाने वाले क्या थे, जानवर थे, वो क्या करते हैं, जो घास होते हैं उसको पहले निगल लेते हैं, जो रूमी होता है तो उस वहां पर क्या होता है, उसको टेम्पररी स्टोर किया जाता है कुछ समय के लिए, और उसके बाद क्या होता है, जब उनको रेस्ट टाइम होता है तो उस समय क्या होता है, उसको वापस लाते हैं और उसको क्या करते हैं, दोबारा जुगाली करने के बाद क्या होता है, उसको च्यू करते हैं, चबाते हैं और फिर क्या करते हैं, उसको दोबारा निगल लेते हैं। तो हमारे पास क्या थे, ट्रू और फॉल्स थे। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या था हमारे पास, digestion of starch start in the stomach, ये क्या था अपने आप में पहला वाला स्टेटमेंट फॉल्स था। दूसरा वाला statement, the tongue helps in mixing food with saliva, तो ये स्टेटमेंट क्या अपने आप में ट्रू है। थर्ड वाला भी क्या था हमारे पास, the gall bladder temporary store in stores bile, ये स्टेटमेंट भी क्या हमारे पास ट्रू है। और फाइनली क्या था हमारे पास, the ruminants bring back swallowed grass into their mouth and chew it for some times, उसको क्या करते हैं, घास को क्या करते हैं, कुछ समय के लिए वापस अपनी जीभ में लाते हैं और उसको क्या करते हैं, चबाते हैं। तो ये क्या था हमारे पास, ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट थे, जिसमें फर्स्ट वाले क्या था, फॉल्स स्टेटमेंट था, उसके अलावा क्या थे, सारे हमारे पास ट्रू स्टेटमेंट थे।
Question number three, tick mark the correct answer in each of the following. अगर सही है तो उसमें से एमसीक्यू बेस्ड है तो इसको क्या करना है आपको, ट्रू आंसर को क्या करना है, जो करेक्ट आंसर होगा उसको क्या करना है आपको सिलेक्ट करना है। Fat is completely digested in the, जो हमारे पास वसा होती है उस वसा का पूर्ण रूप से पाचन शरीर के किस भाग में किया जाता है? तो हमारे पास चार ऑप्शन है, पहला स्टमक, माउथ, स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन। तो इसका करेक्ट जो आंसर है वो हमारे पास क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन, यानी थर्ड वाले के हमारे पास स्मॉल इंटेस्टाइन है। तो हमारे पास जो फैट होता है वसा का कंप्लीट डाइजेशन किसमें होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, यानी छोटी आंत जो होती है या क्षुद्रांत जो होता है उसमें भोजन वसा का क्या होता है, पूर्ण रूप से पाचन होता है। B, water from the undigested food is absorb mainly in the, जो हमारे पास क्या होता है, जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है उसमें जो बचा हुआ पानी होता है उसको कहाँ से एब्जॉर्ब किया जाता है, यानी फाइनली उसको कहाँ पर एब्जॉर्ब किया जाता है। तो हमारे पास क्या है, stomach, food pipe, small intestine और लार्ज इंटेस्टाइन। तो हमारे पास क्या होता है, जो पानी होता है, पानी को हम कहाँ से एब्जॉर्ब करते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन से इसको एब्जॉर्ब किया जाता है। तो इसका आंसर कौन सा है, डी आंसर या फोर्थ आंसर क्या होगा इसका करेक्ट है। Match the items of column first with those given in column second, यानी कॉलम फर्स्ट में कुछ आपको वर्ड्स दिए गए हैं, उस कॉलम फर्स्ट के वर्ड्स को आपको कॉलम सेकंड में जो वर्ड्स दिए गए उनसे क्या करना है, मैच करना है। तो जो सुटेबल मैचिंग वर्ड्स होगा उसको क्या करना है आपको मैच करके दिखाना है। पहला फूड कंपोनेंट्स, तो फूड कंपोनेंट्स से क्या होगा, हम इसको किसके साथ मैच कर सकते हैं, डिफरेंट यहाँ पर कॉलम बी के अंदर जो वर्ड्स दिए गए हैं या जो स्टेटमेंट दिए गए हैं तो उसमें से कौन सा करेक्ट आएगा, फर्स्ट वाला, यानी जो फूड कंपोनेंट्स है प्रोडक्ट ऑफ डाइजेशन। सेकंड हमारे पास कार्बोहाइड्रेट, तो कार्बोहाइड्रेट का क्या होगा हमारे पास, शुगर। तो कार्बोहाइड्रेट क्या है, कार्बोहाइड्रेट से क्या होता है, उसका डाइजेशन होता है, तो लास्ट में किसमें, शुगर में तोड़ता है, ग्लूकोज याद आ रहा होगा, उससे पहले सुक्रोज होता है, सुक्रोज के बाद ग्लूकोज, तो इस ढंग से क्या होता है, हमें एनर्जी मिलती है उससे। प्रोटीन, प्रोटीन का जो मैचिंग वर्ड है वो क्या है, अमीनो एसिड्स। प्रोटीन का जो मैचिंग वर्ड्स है वो क्या है यहाँ पर, अमीनो एसिड्स, यानी प्रोटीन जो होते हैं वो किससे बने होते हैं, अमीनो एसिड्स से बने होते हैं। यानी प्रोटीन की जो सबसे छोटी श्रृंखला है वो क्या है, अमीनो एसिड्स। अमीनो एसिड क्या होता है, अपने आप में पेप्टाइड लिंकेज करते हैं, पेप्टाइड लिंकेज के थ्रू किसमें बदल जाते हैं, प्रोटीन्स में बदल जाते हैं। अगला हमारे पास फैट्स, तो फैट्स का जो मैचिंग वर्ड्स है वो क्या हमारे पास, फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल। आपको याद आ रहा होगा जो फैट क्या थे अपने आप में बिगर मॉलिक्यूल है, उन बिगर मॉलिक्यूल को छोटे, उनसे छोटे जो फैटी एसिड्स हैं और जो ग्लिसरॉल के जो कंपोनेंट्स होंगे उसमें क्या किया जाता है, उनको तोड़ दिया जाता है। तो ये क्या था हमारे पास मैचिंग वर्ड्स थे। फर्स्ट जो कॉलम ए था, कॉलम ए को हमने कॉलम बी से क्या किया, मैच किया। Question number five, what are villi, what is their location and function. Villi क्या है, या जो दीर्घ रोम है या जो रसांकुर का हमने, तो वो अपने आप में क्या है और इनकी जो शरीर है उसमें कहाँ पर इनकी लोकेशन है और इनके कार्य क्या है, तो इसको हमें एक्सप्लेन करना है। Villi are tiny tiny finger like projection originating from the walls of the small intestine. यानी जो विलाई है, इसको हम अभी पहले भी ये क्वेश्चन आया था कि विलाई कहाँ पर रहते हैं, उसको किससे मैच किया था, मैच वाला पार्ट पे था। तो विलाई क्या होगी, अपने आप में क्या होती है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है, जो कहाँ से निकलती है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन की जो वॉल है, जो हमारी क्या है, छोटी आंत की जो वॉल है, उससे क्या होती है, बाहर को निकली हुई रहती है। यानी जो विलाई क्या होगा, अपने आप में minute finger hair like projection कहा था हमने इसको, तो ये क्या होती है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन की जो दीवारें हैं, वॉल्स हैं, उनसे क्या होता है, बाहर को क्या होती है, निकली रहती है। These they increase the surface area of for absorption of the digested food. ये क्या करते हैं, जो डाइजेस्टेड फूड होता है उसका पाचन, उसका एब्जॉर्प्शन में क्या करती है, हेल्प करती है। क्योंकि जब विला होती है सरफेस एरिया को बढ़ा देती है, सरफेस एरिया बढ़ेगा तो उसके बाद क्या होगा, जो एब्जॉर्प्शन की जो प्रोसेस होगी वो क्या होगी, थोड़ा सा ज्यादा हो सकती है या फास्ट हो सकती है या कंप्लीट की जा सकती है। They increase the food surface area, वो क्या करते हैं, जो विलाई होती है वो क्या करते हैं, सरफेस एरिया को इंक्रीज करते हैं और जो डाइजेस्टेड फूड होता है उसको अवशोषण करने में क्या करती है, हेल्प करती है। The blood vessels present in the inside the villi can absorb the nutrients from the digested food. जो विलाई होती है उसमें क्या होती है, ब्लड वेसल्स होती है, यानी रक्त वाहिकाएं होती हैं, छोटी छोटी क्या होती है उसमें ब्लड वेसल्स होती है, रक्त वाहिका होती है, जो क्या करती है, जो पचे हुए भोजन होती है उस पचे हुए भोजन को क्या करते हैं, वहां से उसमें जो पौष्टिक तत्व होते हैं, जो पचे हुए भोजन में के जो पौष्टिक तत्व होते हैं उनको वहां से क्या किया जाता है, एब्जॉर्ब किया जाता है और उनको कहाँ सप्लाई दी जाती है, ब्लड में सप्लाई की जाती है। The blood vessels present inside the villi can absorb the nutrients from the digestive food. यानी उसके अंदर क्या थी, जो रक्त वाहिकाएं थी, छोटी जो स्मॉल जो रक्त वाहिकाएं हैं वो क्या करती है, वहां से पचे हुए भोजन को एब्जॉर्ब करती है और उसको किसमें, जो हमारी आगे सप्लाई है ब्लड है, तो उसमें क्या कर देते हैं, उसको सप्लाई कर देते हैं। तो पौष्टिक तत्वों का क्या होता है, यहाँ से एब्जॉर्प्शन किया जाता है। Question number six, where is the bile produced, which component of the food does it digest. यानी जो बाइल होता है वो कहाँ से प्रोड्यूस किया जाता है और वो किस भोजन का जो कंपोनेंट्स है, डिफरेंट जो कंपोनेंट्स है उनमें से किस कंपोनेंट्स को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। आपको याद आ रहा होगा कंपोनेंट्स ऑफ फूड क्या क्या थे, carbohydrate, protein, vitamins, minerals, fatty acids. तो ये क्या थे हमारे पास, भोजन के क्या है, डिफरेंट पार्ट्स हैं या कंपोनेंट्स हैं, अवयव हैं। आंसर देखिएगा इसका, liver secretes the bile juice which is stored in the gall bladder. यानी हमारे पास जो बाइल जूस जो निकलता है उसको कौन सिक्रेट करता है, यानी उसका स्रावण कहाँ से होता है, हमारे लीवर से होता है। तो लीवर क्या करता है, बाइल जूस को क्या करता है, सिक्रेट करता है। लीवर आपको याद आ रहा होगा हमारे शरीर की क्या है, सबसे बड़ी ग्लैंड है। शरीर की सबसे बड़ी ग्लैंड कौन सी थी, लीवर। इससे पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। तो liver secrete the bile juice which is stored in the gall bladder. Bile के को कहाँ से सिक्रेट किया जाता है, स्रावण क्या कहाँ से किया जाता है, इसका लीवर से किया जाता है। Bile play an important role in the digestion of fats. यानी जो बाइल होता है वो किसके पाचन में हेल्प करता है, जो फैट क्या होता है, जो फैट होता है उस फैट के पाचन में क्या करता है, हेल्प करता है। तो वसा के पाचन में बाइल अपनी मुख्य भूमिका निभाता है। आपको याद आ रहा होगा जो सलाइवा होता है, सलाइवा क्या कार्बोहाइड्रेट में जो हम क्या लेते हैं, जो स्टार्च होता है वो स्टार्च को डाइजेशन में क्या करता है, माउथ में क्या होता है, स्टार्च के डाइजेशन में क्या करता है, हेल्प करता है। तो वैसे हमारे शरीर में क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स के एंजाइम निकलते हैं, तो वो क्या करते हैं, अलग अलग जो कंपोनेंट्स होते हैं उन कंपोनेंट्स को डाइजेशन करने में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो बाइल लीवर से सिक्रेशन होता है और फैट के डाइजेशन में क्या करता है, हेल्प करता है।
Question number seven, name the type of carbohydrate that can be digested by ruminants but not humans, give the reason also. यानी जो कार्बोहाइड्रेट है, कौन सा ऐसा कार्बोहाइड्रेट का जो पार्ट है तो उसमें से कौन सा कंपोनेंट है, उस कार्बोहाइड्रेट में कौन सा कंपोनेंट है जिसको ह्यूमन बींग्स डाइजेस्ट नहीं कर पाते, लेकिन क्या करते हैं जो रूमिनेंट्स होते हैं, जो जुगाली करने वाले जानवर होते हैं, वो क्या करते हैं उसको आसानी से पचा पाते हैं। तो उसका रीजन देना है कि ऐसा क्यों है करके। तो आपको याद आ रहा होगा कार्बोहाइड्रेट के क्या है, डिफरेंट पार्ट्स हैं। जैसे हमने क्या कहा था, स्टार्च कहा था, कार्बोहाइड्रेट के अंदर स्टार्च आया था या सेलुलोज आया था, या हमारे पास क्या होता है ग्लाइकोजन होता है। तो ये क्या है, इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं। तो उसमें से सेलुलोज का डाइजेशन हमारे शरीर नहीं कर पाता है, क्योंकि हमारे शरीर में क्या होते हैं, इसको डाइजेशन करने के लिए, सेलुलोज को डाइजेशन करने के लिए जो सेलुलेज एंजाइम निकलता है वो हमारे शरीर में नहीं निकलता है। जबकि जो रूमिनेंट्स हैं उनके जो स्टमक है तो वहाँ पर क्या होता है, सेलुलेज नाम का एंजाइम सिक्रेशन किया जाता है बैक्टीरिया के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा, तो वो क्या करते हैं उसको आसानी से पाचन कर पाते हैं। Cellulose is a type of carbohydrate, यानी जो सेलुलोज है वो एक प्रकार का क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, that can be digested by ruminants but not humans. वो क्या होता है, किसके द्वारा, जो रूमिनेंट्स है उन रूमिनेंट्स के द्वारा उसको डाइजेस्ट किया जाता है, लेकिन ह्यूमन बींग्स के द्वारा उसको डाइजेस्ट नहीं किया जाता है। Ruminants have a large sac sac like structure between a small and large intestine where the food containing. जो रूमिनेंट्स हैं उनके शरीर में क्या होता है, एक थैलेनुमा संरचना होती है, किसके, लार्ज इंटेस्टाइन और स्मॉल इंटेस्टाइन के बीच में, जो क्या करता है उस जो ग्रास होती है उसको क्या करता है वहां पर कुछ टाइम के लिए क्या करता है, स्टोर करता है। उसके बाद क्या करते हैं, जो रूमिनेंट्स होते हैं उस ग्रास को वापस लाते हैं माउथ में और फिर क्या करते हैं उसको डाइजेस्ट करते हैं, उसको क्या करते हैं, जुगाली करते हैं, क्या बोलते हैं जिसको हम। तो उसको क्या करता है, दोबारा माउथ में लाने के बाद क्या करता है, उसको दोबारा डाइजेस्ट किया जाता है। Cellulose is digested by the action of certain bacteria, यानी सेलुलोज पे क्या होता है, कुछ उसको पाचन करने के लिए कुछ बैक्टीरिया क्या करते हैं, सिक्रेशन करते हैं, बैक्टीरिया क्या करते हैं, कुछ एंजाइम को निकालते हैं। On the other hand humans can not digest cellulose as the cellulose digestive enzymes are absent in the absent in them. यानी जो ह्यूमन बींग्स हैं वो सेलुलोज का डाइजेशन नहीं कर पाते क्योंकि उनके शरीर में उसको डाइजेस्ट करने के लिए जो एंजाइम है उसका सिक्रेशन नहीं हो पाता है। ठीक है, कौन सा एंजाइम बताया हमने, सेलुलेज। तो सेलुलेज एंजाइम क्या करता है, सेलुलोज को डाइजेस्ट करने में क्या करता है, हेल्प करता है। Question number eight, why do we get instant energy from glucose. यानी जो ग्लूकोज होता है उससे हम तुरंत एनर्जी, ऊर्जा का आ, कैसे मिल पाती है। तो glucose is a simple sugar, glucose के अपने आप में सिंपल शुगर है। Carbohydrates when consumed have to be digested into glucose. जब क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन किया जाता है तो वो क्या करता है, ऊर्जा ग्लूकोज के रूप में टूटता है और ग्लूकोज क्या देता है, हमें ऊर्जा देता है। हमें क्या करता है, ग्लूकोज क्या करता है, तुरंत ग्लूकोज के बाद क्या होता है, ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, C six H twelve O six. तो ग्लूकोज क्या करता है, फर्दर डाइजेशन में क्या करता है, फर्दर क्या करता है, हमें एनर्जी प्रोड्यूस करता है और उस एनर्जी का हम यूजफुल वर्क में क्या करते हैं, यूजफुल वर्क को कंप्लीट करते हैं। तो जो भी हमें वर्क करना होगा तो उसको हम पूर्ण करते हैं। As glucose can be easily absorb in blood, it provides energy to the body. तो ग्लूकोज क्या होता है, तुरंत उसको एब्जॉर्प्शन किया जाता है और हमारे शरीर को क्या रहता है, ऊर्जा प्रदान करता है। Hence when glucose is directly taken it does not have to Be digested and thus act on instant source of energy. इसलिए क्या होता है, हमारे पास क्या होता है, ग्लूकोज लेते हैं हम तुरंत क्या करता है डायरेक्टली उसको हम क्या लेते हैं, सीधे भी ले सकते हैं और हमें क्या करता है तुरंत एनर्जी प्रोवाइड करता है। इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी के नाम से इसको जाना जाता है। आपको याद होगा कि जब कभी आप दौड़ लगाते हैं इधर उधर तो वहाँ पर क्या होता है आपको ग्लूकोज दिया जाता है, यानी पैकेट में ग्लूकोज होता है तो ग्लूकोज क्या होता है आप उसको तुरंत लेते हैं तो आपको क्या मिलती है उससे तुरंत एनर्जी मिलती है, यानी इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी के नेम से ग्लूकोज को जाना जाता है। और उससे क्या होती है, जो हम हमारी थकान होती है वो क्या होता है तुरंत कम हो जाती है, क्योंकि हम खाना खाएंगे उस समय तो जो खाने खाने की जो प्रक्रिया है उसके बाद जो उसका डाइजेशन है तो वो हमें एनर्जी धीरे धीरे देता है, लेकिन ग्लूकोज क्या देगा उसमें तुरंत हमें क्या देता है एनर्जी प्रोवाइड करता है। Question number nine, which part of the digestive canal is involve in, यानी नीचे कुछ हमारे पास क्या स्टेटमेंट है तो उसमें डाइजेस्टिव कैनाल यानी जो हमारे क्या क्या है एलिमेंट्री कैनाल थी तो उसका कौन सा भाग वहां पर आ, उससे मैचिंग वर्ड है तो उसको हमें दिखाना है। एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड यानी जो भोजन का जो पाचन एब्जॉर्प्शन होता है अवशोषण होता है वो कहाँ से होता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन यानी हमारी जो छोटी आंत है तो वहां से क्या होता है भोजन का अवशोषण होना स्टार्ट किया जाता है। च्यूइंग ऑफ फूड यानी जो हम भोजन को चबाते हैं तो भोजन को कहाँ से चबाते हैं हम, बकल कैविटी। तो इसका करेक्ट वर्ड क्या हो गया, इसको जो फिल इन द ब्लैंक्स था तो इसको क्या कहते हैं हमने बकल कैविटी, यानी भोजन को हम कहाँ पर, जो हमारा मुख गुहिका है तो मुख गुहिका में क्या करते हैं भोजन को चबाते हैं। तो बकल कैविटी में क्या करते हैं भोजन को चबाने की जो प्रक्रिया है, क्योंकि वहां पर क्या होता है जो हमारा सलाइवा होता है उस सलाइवा क्या होता है भोजन के साथ मिक्स करता है तो उसका टेस्ट हमें क्या लगता है उसके बाद मीठा लगने लगता है। तो ये क्या होता है यहाँ पर च्यूइंग की प्रोसेस कंप्लीट की जाती है। किलिंग ऑफ बैक्टीरिया यानी जो बैक्टीरिया होता है उस बैक्टीरिया को मारने की जो प्रोसेस है या बैक्टीरिया को कहां पर किल किया जाता है स्टमक में। याद आ रहा होगा आपको स्टमक क्या होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड म्यूकस वाला जो पार्ट था तो वहां पर क्या होता है एचसीएल या हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकलता है तो वो क्या करता है बैक्टीरिया को मारने में क्या करता है वहां पर हेल्प करता है। तो killing of bacteria that is stomach. Complete digestion of food यानी हमारा जो भोजन है उस भोजन का पूर्ण रूप से पाचन कहाँ किया जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। हमारा जो भोजन लिया हमने, जो हम भोजन खाते हैं तो उस भोजन का पूर्ण रूप से जो पाचन किया जाता है, कंप्लीट जो डाइजेशन किया जाता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में किया जाता है। मैक्सिमम आपको याद आ रहा होगा स्मॉल इंटेस्टाइन की जो लेंथ थी, लंबाई थी वो कितनी थी साढ़े सात मीटर, सेवन पॉइंट फाइव मीटर। और जो लार्ज इंटेस्टाइन की जो लेंथ थी वो कितनी थी वन पॉइंट फाइव मीटर। यानी नाम ही स्मॉल इंटेस्टाइन है लेकिन अपने आप में क्या है लंबी है, किससे, लार्ज इंटेस्टाइन से। Fifth statement formation of faeces यानी जो हमारे पास क्या होता है फीकस जो मल के रूप में निकलता है बाहर, तो उसका जो फॉर्मेशन होता है उसका निर्माण कहाँ पर होता है लार्ज इंटेस्टाइन। यानी लार्ज इंटेस्टाइन के बाद दो अनडाइजेस्टेड फूड था स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद कहाँ भेजा भेज दिया जाता है लार्ज इंटेस्टाइन में, बड़ी आंत में। तो वहां पर क्या होता है वाटर के साथ मिक्स रहता है वहां पर अनडाइजेस्टेड फूड, तो उसके बाद क्या होता है सेमी सॉलिड फीकस के रूप में क्या किया जाता है अलग किया जाता है और वहां पर वाटर का क्या होता है एब्जॉर्प्शन फाइनली रूप से क्या होता है कंप्लीट किया जाता है। तो ये क्या था हमारे पास पांच स्टेटमेंट थे, यानी absorption of food small intestine, भोजन का अवशोषण छोटी आंत से किया जाता है। च्यूइंग ऑफ फूड यानी भोजन को जो क्या कहते हैं हम चबाते हैं वो हमारी बक्कल कैविटी में चबाते हैं।
किलिंग ऑफ बैक्टीरिया स्टमक, जो हमारा आमाशय है वहां पर क्या होता है, बैक्टीरिया को किल किया जाता है। Complete digestion of food small intestine, यानी भोजन का पूर्ण रूप से पाचन क्या किया जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। और फॉर्मेशन ऑफ फीकस, यानी जो हमारे शरीर में जो मल बनता है लास्ट में वो किसमें बनता है, लार्ज इंटेस्टाइन। बड़ी जो आमाशय हमारी बड़ी जो क्षुद्रांत है जिसको क्या बोलते हैं हम, बृहदांत भी बोलते हैं, तो उसके अंदर इसको फॉर्मेशन फीकस को क्या होता है वहां पर फॉर्मेट किया जाता है। Question number ten, write one similarity and one difference between nutrition in amoeba and human beings, यानी जो मनुष्य है और जो अमीबा है उसमें क्या, उसके पाचन में, पाचन जो होता है, nutrition जो है, उसका जो भोजन का जो तरीका है, पोषण जो है, उसमें क्या सिमिलरिटी है और उसमें क्या डिफरेंस है, क्या उसमें अंतर है और क्या उसमें समानता है। Answer, similarity between nutrition in amoeba and human beings, यानी उसमें क्या सिमिलरिटी है तो उसको हम पहले देख रहे हैं। Both amoeba and human beings, humans require energy for the growth and maintenance of their bodies, यानी दोनों को क्या होती है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है और अपने शरीर के मेंटेनेंस के लिए, शरीर की मेंटेनेंस के लिए क्या होती है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है, यानी तभी हम क्या लेते हैं, भोजन लेते हैं। This energy derived from the food that they eat, यानी जो हम, यह ऊर्जा हमें कहाँ से प्राप्त होती है, जो हम भोजन लेते हैं तो उससे, जो हम भोजन खाते हैं, जो हम भोजन लेते हैं तो उससे क्या होती है, हमें ऊर्जा मिलती है। The food that they consume is always in a complex form and it is therefore broken into simpler forms by the process of digestion. हमारे पास क्या होता है, जब जो हम भोजन को कंज्यूम करते हैं, जिस भोजन को हम ग्रहण करते हैं, कंज्यूम करते हैं, तो वो क्या होता है, बिगर मॉलिक्यूल होता है, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल होते हैं। उस कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल से उसको हम क्या करते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में क्या होते हैं, छोटे छोटे रूपों में तोड़ देते हैं और उसके बाद क्या होता है, उसे सिंपल फॉर्म में लाया जाता है, तब जाके क्या होता है, उसका पाचन पूर्ण किया जाता है। Hence both these organs are heterotrophs, ये दोनों क्या है, अपने आप में हेटेरोट्रोपिक मोड ऑफ nutrition को दिखाते हैं। तो ये क्या था हमारे पास, अमीबा और जो क्या था हमारे पास, अमीबा और दूसरा क्या है, ह्यूमन बींग्स, मनुष्य, मानव और जो अमीबा है उन दोनों का भोजन किस प्रकार लिया जाता है तो उसके बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस किया था। दोनों का मोड ऑफ nutrition क्या है, हेटेरोट्रोप्स। डिफरेंस देखते हैं हम अमीबा और जो ह्यूमन बींग्स है तो उसमें क्या डिफरेंसेस है। तो आगे बढ़ते हैं आगे। Digestion in humans, human have, have हो गई, एच ई स्पेल गलत हो गई है तो इसको हैव कर दीजिएगा, एच ई वी। तो human have a mouth and a complex digestive system, यानी जो मनुष्य है उसमें क्या होता है, उसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो अपने आप में क्या है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, यानी जटिल है। तो उसमें क्या होता है, डिफरेंट स्टेप आपको याद आ रहा होंगी। हमारे पास क्या था, बक्कल कैविटी था, उसके बाद oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, anus, तो ये क्या थे, इसके डिफरेंट पार्ट्स थे। तो जबकि जो अमीबा है उस अमीबा का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो क्या है, इसमें क्या होता है, एब्सेंट होता है, यानी अमीबा जो होगा उसका डाइजेस्टिव सिस्टम क्या है, अपने आप में एब्सेंट है।
Second statement, digestive juices are secreted in the buccal cavity, stomach and small intestine. यानी जो ह्यूमन बींग्स होते हैं उसके जो बक्कल कैविटी है, यानी जो उसके क्या है मुख गुहिका है, वहां पर सलाइवा निकलता है, लार निकलती है, तो वो डाइजेशन में हेल्प करता है। उसके अलावा स्टमक में क्या निकलते हैं, कुछ डाइजेस्टिव जूसेज निकलते हैं। उसके अलावा एचसीएल निकलता था वहां पर, तो वो क्या करता है वहां पर उसको हेल्प करता है डाइजेशन में। उसके अलावा स्मॉल इंटेस्टाइन, तो यहाँ पर क्या होता है कुछ जूसेज यहाँ पर भी निकलते हैं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं इसको यहाँ पर पाचन में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। Digestive juices are secreted in vacuole, यानी जो अमीबा है, अमीबा के जो डाइजेस्टिव सिस्टम है तो वहां पर जो फूड वैक्यूल में जो भोजन लिया जाता है तो वहीं पर क्या होता है कुछ डाइजेस्टिव जूस वहां पर निकलते हैं और वहीं पर क्या कहता है उसको पाचन किया जाता है, वहीं पर क्या किया जाता है उस भोजन का पाचन किया जाता है। क्योंकि अमीबा जो है अपने आप में क्या है, एक कोशिकी जंतु है, एक कोशिकी जीव है, single celled organism. Difference third पर देखते हैं हम, digestion of carbohydrate, protein and fats separate region, यानी हमारे जो ह्यूमन बींग्स हैं, यानी जो ह्यूमन बींग्स है उसका जो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और जो फैट का जो डाइजेशन होता है वो अलग अलग रीजन में किया जाता है, यानी अलग अलग पोर्शन है जहां पर किया जाता है उसका डाइजेशन किया जाता है। जैसे कार्बोहाइड्रेट है तो उसका मुंह से ही पाचन होना स्टार्ट किया जाता है, सलाइवा निकलता है तो वो उसके पाचन में करता है। फैट का याद आ रहा होगा आपको, तो फैट का जो डाइजेशन है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में किया जाता है। तो इस ढंग से क्या होगा, हमारे जो ह्यूमन बींग्स में जो फूड कंपोनेंट्स है तो उसका जो डाइजेशन होता है वो अलग अलग कंपार्टमेंट पे, अलग अलग जो हमारे पास क्या है एरियाज है तो वहां पर कंप्लीट किया जाता है। जबकि अमीबा में क्या होता है, all food components are digested in the food vacuoles, यानी जितना भी उसका भोजन के जो पार्टिकल्स थे तो उसको एक ही जगह, क्योंकि यूनिसेल्ड है या सिंगल सेल्ड है तो फूड वैक्यूल ही उसमें क्या है उपस्थित है, तो उसी में क्या किया जाता है उसका डाइजेशन कंप्लीट किया जाता है। Question number eleven, label the following figure for the digestive system, यानी जो हमारे पास क्या है डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये आपको यहाँ पर तो लेबलिंग की रखी है हमने, यहाँ पर ये जो नेम दिए गए हैं डिफरेंट नेम ये कंप्लीट कर दिया है, लेकिन आपके लिए क्या होगा ये एक पोर्शन क्या होगा ब्लैंक होगा, एनसीईआरटी में आपको डायग्राम दिया गया होगा तो उसको क्या करना आपको फिल करना है, यानी लेबलिंग करनी है कि किसका पोर्शन कौन सा पोर्शन कहाँ पर है। तो आपको याद आ रहा होगा जब हम डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ रहे थे तो वहां पर भी हमने इसको एक्सप्लेन किया था, बकल कैविटी कहाँ पर है, स्मॉल इंटेस्टाइन कहाँ पर है, लार्ज इंटेस्टाइन कहाँ पर है, ऑस्टोफेगस कहाँ पर है, एनस कहाँ पर है, या हमारे पास जो पेंक्रियाज है या लीवर है, तो ये हमारे पास क्या थे डिफरेंट क्या थे ऑर्गन थे हमारे पास, तो उसको हमने यहाँ पर लेबलिंग करनी है। Question number twelve, can we survive only और raw leafy vegetable grass discuss. तो हम क्या कर सकते हैं, केवल हम जो रॉ कच्ची जो पदार्थ है या जो हमारे पास क्या लीफी वेजिटेबल है या ग्रास है उसको खा के हम जीवित रह सकते हैं, तो इसके बारे में आपसे पूछ रहा है। आंसर श्योरली नो होगा, क्योंकि हम घास को खा के जीवित तो नहीं रह सकते या लीफी वेजिटेबल को खा के हम जीवित नहीं रह सकते। No, humans can not survive only a raw leafy vegetable और ग्रास। हमारे पास क्या होगा, जो हम ह्यूमन बींग्स है वो केवल जो भोजन है उसको हम कच्चे रूप में, यानी जो बिना पका हुआ भोजन होगा उसी रूप में खा के हम उसका पाचन नहीं कर पाते हैं। या लीफी वेजिटेबल, ये जो पत्तीदार सब्जियां हैं या जो घास है हम उसको नहीं खा पाते या उसका पाचन हम नहीं कर पाते।
It is because the grass is rich in cellulose, क्योंकि हमारे पास जो घास होती है उस घास में क्या होती है, सेलुलोज की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। हमने इससे पहले भी पढ़ा था, जो सेलुलोज होता है उस सेलुलोज को पाचन करने के लिए जो सेलुलेज नाम का जो एंजाइम निकलता है वो हमारे शरीर में नहीं निकलता है, डाइजेस्ट नहीं कर पाते, जबकि जो रूमिनेंट्स हैं वो रूमिनेंट्स इसको आसानी से डाइजेस्ट कर पाते हैं। तो इसको पचाने के लिए जो सेलुलोज है, मतलब जो ग्रास है, उस ग्रास में क्या है, सेलुलोज की मात्रा बहुत ज़्यादा है जिसको हम पाचन नहीं कर पाते हैं। Which is a type of carbohydrate that humans are not able to digest due to absence of cellulase digestive enzyme. यानी जो उसको पाचन करने के लिए जो एंजाइम निकलता है तो उसको हम, हमारे शरीर में क्या होता है, सिक्रेशन उसका नहीं होता है, तो उसको हम आसानी से पाचन नहीं कर पाते। तो ये क्या था हमारे पास यहाँ पर एनसीईआरटी का जो exercise वाला पोर्शन होता है उसको हम कंप्लीट किया।